हेलो गाईस, अगर कहीं आपकी गाड़ी रास्ते में बंद पढ़ जाती है तो फिर आपको क्या करना चाहिए और किन सिचुविशन्स में आप किन किन परिशितीयों में आप किन का किन का हल्प ले सकते हैं और कौन से ऐसे सोर्स हो सकते हैं जिसकी मदद कर आप अपनी इस समस्याओं से निदान पा सकते हैं तो चले फ्रेंट्स श्टार्ट करते हैं हम लोग अभी करेटा में थे बट हमारी गाड़ी सटन श्टार्ट नहीं हो रही थी यह हम लोगों ने रात में यह हमारी गाड़ी स्टार्ट करने की कुशिस्टी पर यह हमारी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो पाई तो हम लोगों ने सुबा आया और एक बार फिर पर इसको स्टार्ट करने की कुशिस्टी बट ये इसका इंजन गिल्कु भी रिस्पॉंस नहीं है जैसा कि आप देख पा रहे हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं हम लोग अभी क्रेटा के डीजल वर्जिन्स पर हैं एसक्स मॉडल पर तो हम लोगों ने सोचा कि गाइस हो सकता है अब उसका जो इंजन है वो AIR ले लिया हो जिसकी वजह से ये स्टार नहीं हो पा रही है सो हम लोगों ने वो भी ट्राइ किया हम लोगों ने और भी सर्ज किया कि कहीं से कोई viablee का connection लूस तो नहीं वो भी हम लोगों ने चक किया पर हमारी इस क्रेटा पर इस तरह की प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं थी ऐसा गाइस हम लोगों के सामने पहली बार हो रहा है इस तरह की सिच्विशन्स में हम लोग पहले बार फसे हुए है हम लोगों ने कभी ऐसा सिच्विशन फेस नहीं किया तो हम लोगों ने काफि ट्राइ किया कि हमारी यह जो क्रेटा है श्टार्ट हो जाए हमको कोई प्रॉब्लम ना हो बट काफि करने के बाद भी सिच्वीशन्स वही हुए कि आखिर ता हमारी के जो क्रेटा है वो स्टार्ट हुई नहीं गैस मुझे एक चीज़ समझ में नहीं आता कि आखिर ये कमपनी वालो लोगों ने ऐसे टेपिकल पोजिशन्स पर ये एर पंप कैसे देते हैं लोग के डिजाइन करने से पहले सोचना चाहिए ताकि एर पंप कुछ ऐसे प्लेस पे फिक्स करे जाए जहां से इसली होता है जिस तरिके से आपके सीवी बोल्ट को टाइट करते हैं सेम एस इस इस क्लॉकवाज डायरेशन्स पर रोटेट करके आप आई बोल्ट फिक्स कर सकते हैं आपका आई बोल्ट आपके स्टेपनी के साथ में दिया गया होता है जहां पर आपका स्टेपनी होता है आप पर iBolt find out कर सकते हैं जब हमारी गाड़ी चालू नहीं हो रही है तो अब लोगों ने यहाँ पर गाड़ी को टोचन करने के लिए गाड़ी बुला लिया है पिसलिए फ्रेंट्स देखते हैं कैसा टोचन करते हैं खरेंट्स देखते लिए हैं the food find out करने के लिए या तो आप अपनी कंपनी के सर्विश पर कॉल कर सकते हैं युनड़ा या फिर जो भी आपकी काल की ब्रांड बांड है और उस कंपनी के साथ आप कंटेक्ट कर के टो कर सकते हैं या फिर आप चाहें आपके पास सर्ष्वीस के रेक्वारमेंट हो तो आप अपने पॉस्टनल टोइंग सर्विस का भी हम ले सकते हैं हम लोगों ने यहां पर यह जो टोइंग सर्विस यह हमारी पुश्टनल है हम लोगोंने इसको अपने कौंटेक्ट के तूर गुछ आके रखा हैं, आप प्रोचेबल में हमको हमारी करेटा को लीड़ाने के लिए हमको थोड़ा सा पुश करना पड़े गाड़ी को धका देना होगा, चलिए गाइस इसके प्रोचेबल में लेकर आते हैं गाड़ी को फुश करके, actually guys क्रेटा थोड़ी सी हैवी है तो उसको पुल करने के लिए आपको उसके अप्रोचेबल में टोईंग वीकल बुलाना बढ़ेगा otherwise जो वीकल रहेगा वो इसको पुल नहीं कर पाएगा खीश नहीं पाएगा फिर से आपके सामने एक प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है आप वीकल स्टो करने के लिए आपने अप्रचेबल के हिसाब से किसी भी तरीके के रोब का यूज़ कर सकते हैं जो कि उसके स्ट्रेंद पर डिपेंड करती है आप चाहे तो वायर रोब का या तो फिर प्लास्टिक रोब का भी यूज़ कर सकते हैं जैसे नाले उन वगेरे का साथ ही वायर रोब का जो लैंद होना चाहिए वो सुटेबल होना चाहिए जिससे कि आपको गाड़ी ड्राइव करने में प्रॉब्लम ना आए जैसे कि चली फ्रेंट्स अब बाणना सिखाते हैं कैसे आप किसी रोब को आपने इस वीबोल्ट में बाण सकते हैं इसलिए स्टेप होता है वीकल स्टो करने के टाइम फ्रेंट्स कुछ प्रॉब्लम आपके सामने फेस आउट हो सकते हैं जैसे कि आपका जो वीकल्स है वो तोटली आजकल रिमोट के लिए हो गया है जिसकी वज़ा से आपका जो अगर Sensor है रिमोट का वो प्रॉपर में वर्क ना करेगा तो जो आपका Stirring है वो लॉक हो जाएगा साथ ही आपके जो ब्रेक सिस्टम है वो प्रॉपर वे वक नहीं कर पाएंगे रोप की स्ट्रेंथ के लिए फ्रेंड्स इसको हम लोगों ने आपस में मर्ज कर रहे हैं ताकि रोप का स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा क्योंकि सिंगल रोप के तुरू इस क्रेटा को खी प्राइबल रहे ताकि बिल्कुल भी आपको ड्राइविंग करने में प्रॉब्लम ना हो तो चलिए फ्रेंड्स देख लेते हैं एक बार कित्ता लेंथ हो रहा है तो उसके हिसाब से हम लोग यहां पर रोप को टाई करके एड़्जेस्ट कर लेते हैं इसका लेंथ तो गाइस यहां पर हम लोगों ने इंसर्ट पिन की हल्प ली है और साथ ही इंसर्ट पिन को हम लोगों ने लॉक कर दिया है ताकि यह बीच में निकले ना टोइंग के टाइप पर आपको कुछ बातों का ध्यार रखना होगा जैसे की गाड़ी रनी कंडिशन्स पर आती है तो आपको प्रॉपर वे में डिस्टेंस मेंटिन करना होगा अधर्वाइस आप एक दूसरे को स्ट्राइक कर देंगे और सेकेंड पॉइंट है जैसे की ट कि अब जान तर्शल देंगे अब जो हमारा एक्च्वल लोकेशन है वह बटन लगर नया राइपूर का अब लोगों को काड़ी सर्विस पर देने के लिए अब जो सर्विस सेंटर है गंड़ाइका वह जाना पड़ेगा में सिटी में जो कि यहां से 40 किलिविटर दूर का है गाइस यह व्यूज अक्च्वल में नया राइपूर अडन लगर का है जो कि काफी सुंदर और काफी गरिंडरी से भरा हुआ है राइपूर चतिस गड़ भारत के टॉप टेंड मोस्ट लवेबल रसिडेंट सिटीस में से एक है जो कि बहुत ही सुंदर और बहुत ही सांदार है जो कि बहुत ही सुंदर बहुत ही सुंदर बहुत है जो कि बहुत है जो कि बहुत है जो कि बहुत है